Welcome friend, स्वागत है हमारे YouTube channel Bhola Sah diesel mechanic में। फ्रेंड, आज हमारे पास एक गाड़ी आई है, Tata BS four Signa गाड़ी है। और इस गाड़ी में ये प्रॉब्लम हो रहा है, ये गाड़ी का मतलब जैसे कि गाड़ी चालक का कहना ये है कि तीन चार बार पैडल करते हैं तो गियर लेती है रनिंग गाड़ी में। तो हम आज इसका प्रॉब्लम को सॉल्व करेंगे और आपको दिखाएंगे कैसे प्रॉब्लम को सॉल्व करना है, क्या प्रॉब्लम था इसमें। तो यहाँ पे देख सकते हैं कि मैंने Master Cylinder जो है ये खोल दिया है, जो आगे का Master Cylinder आता है तो उसको मैंने खोला है। ये जो इसका क्लच लाइन है इसका भी मैंने खोला है और खोल कर इसको निकालते हैं और इसको हम आज प्रॉब्लम को पूरी सॉल्व करेंगे। अक्सर ऐसा प्रॉब्लम होता है फ्रेंड, आगे का जो Master Cylinder है हमारा क्या होता है उसमें कि जब हम एक दो बार पैडल करेंगे तो गियर ले लेगा। कभी-कभी क्या होता है रनिंग गाड़ी में कि एक पैडल किया और गियर नहीं लिया, दो चार पैडल करेंगे और उसके बाद गियर लेगा। तो इसमें प्रॉब्लम ये होता है जो हमारा आगे का Master Cylinder है वो अंदर से वीक हो जाता है। आगे का Master Cylinder प्रॉब्लम हो जाता है और वीक हो जाता है। जब उसका किट आता है, जो रबड़ की किटें आती है वो वीक हो जाता है, उसके कारण ये सब प्रॉब्लम आती है हमारी गाड़ियों में। अक्सर आपके पास गाड़ी चालक आते हैं, बोलते हैं कि भाई हमारा क्लच कभी बैठ जाता है और दो चार पैडल करते हैं तो सही हो जाता है। तो ज़्यादातर हमारा प्रॉब्लम किस, किस सिलेंडर में आता है, जो कि फ्रंट में जो Master Cylinder हमारा आता है उसमें आता है। तो हम इसी प्रॉब्लम को सॉल्व करेंगे और सॉल्व करके आपको दिखाएंगे भी कि कैसे ये सॉल्व होगा। और ख़ासकर टाटा सिग्ना का जो Master Cylinder है कुछ अलग दिया हुआ है। तो यहाँ पे देख सकते हैं कि दो बोल्ट है इसमें, दस नंबर के दो बोल्ट है। मैं इसको खोलूँगा और खोलकर इसको बाहर करूँगा। और दूसरी जो हमारे पहले पिन और क्वार्टर पिन आते थे उसके जगह पे यहाँ पे बोल्ट दे दिया कंपनी ने। तो ये बोल्ट दिया है, तेरह नंबर का नट आएगा और बोल्ट जो है उसमें उन्नीस नंबर का रिंच लगेगा। तो तेरह और उन्नीस का दोनों को खोलेंगे और दस नंबर को खोलकर Master Cylinder को हम बाहर निकालेंगे और उसको निकाल कर आपको दिखाएंगे भी। और फ्रेंड, कभी भी गाड़ी चालक आपके पास आते हैं, बोलते हैं कि भाई हमारा क्लच कभी बैठ जाता है, कभी सही हो जाता है, तो वो रीज़न कब आता है, हमारे आगे जो Master Cylinder आते हैं उसके वजह से ही होता है ये तकलीफ़। तो मैं इस वीडियो के माध्यम से आप लोग को यही जानकारी देना चाहता हूँ, चाहे हमारे गाड़ी चालक हो चाहे हमारे मैकेनिक हो, उनको यही मैं जानकारी देना चाहता हूँ इस वीडियो के माध्यम से कि कभी भी ऐसा प्रॉब्लम होता है तो इस Master Cylinder को ज़रूर आप लोग चेक ज़रूर करें। तो यहाँ पे देख सकते हैं साठ ग्यारह एक सौ पच्चीस इसका नंबर दिया हुआ है कंपनी ने, six zero double one one two five.
तो ये पार्ट का तो नम, ये पार्ट का जो ये नंबर इस कंपनी ने दिया है मास्टर सिलेंडर के ऊपर, तो इस पार्ट्स का तो मिलता नहीं है, अलग दूसरी पार्ट्स आती है इसकी। देख सकते हैं ये पार्ट नंबर दूसरी है, वो दूसरी है। Six zero double one two two double five, sorry two two five, यानी साठ ग्यारह दो सौ पच्चीस है और ये साठ ग्यारह एक सौ पच्चीस है। तो थोड़ी सी अंतर इसमें इसलिए आती है फ्रेंड कि जो ये हमारे मास्टर सिलेंडर का रॉड जो है उसका फ़र्क आता है। तो हम पुराने जो मास्टर सिलेंडर है उसका रॉड को हम इसमें डालेंगे, क्योंकि अगर इसको न्यू मास्टर सिलेंडर के रॉड को डालते हैं हम तो उसमें क्या होगा, आपका ये बोल्ट नहीं आएगा। जो मैंने बताया था कि पिन और क्वार्टर पिन के जगह पे ये दिया हुआ बोल्ट दिया तो वो बोल्ट नहीं आएगा। तो हम इसी को रॉड को बाहर निकालेंगे और पुराने रॉड को इसमें फिटिंग करेंगे। सिर्फ रॉड का ही फ़र्क आता है, जो हमारा रॉड आता है मास्टर सिलेंडर का रॉड आता है उसमें ही फ़र्क आता है। तो हम इतना तकलीफ़ सहने मतलब तकलीफ़ करने कौन जाएगा, इसको हम रॉड को ही निकाल कर चेंज कर देते हैं जिससे हमारा प्रॉब्लम ना हो। अगर न्यू रॉड को डालते हैं तो उसमें थोड़ा दिक्कत होती है, क्लच पूरा काम नहीं करता है। हमने पहले भी देखा है, इसलिए आप लोगों को आज बताना चाहता हूँ और बता रहा हूँ कि कभी भी पुराने जो मास्टर सिलेंडर का रॉड है वो न्यू मास्टर सिलेंडर में आपको चेंजिंग कर देना चाहिए। करने से आपको फ़ायदा ये रहेगा, क्लच सही काम करेगा उससे, और जो हमारा पिन का जगह पे बोल्ट दिया है कंपनी ने वो बोल्ट भी आ जाएगा आपका आसानी से। तो चलिए देख सकते हैं कि मैंने न्यू मास्टर सिलेंडर का रॉड निकाल कर अब पुराने मास्टर सिलेंडर का रॉड इसमें डालूँगा, जिससे कि हमारा प्रॉब्लम सॉल्व हो जाए। और जैसे कि मैंने बताया कि गाड़ी चालक हमारे पास आते हैं, बोलते हैं कि भाई कभी क्लच हमारा सही हो जाता है, कभी क्लच बैठ जाता है। या अक्सर आप लोगों के पास ये प्रॉब्लम लेकर आते हैं गाड़ी चालक। तो इस वीडियो के माध्यम से यही आप लोगों को बताना चाहता हूँ कि कभी भी ऐसा प्रॉब्लम अगर आता है आपके पास तो आप लोगों से यही बोलना चाहूँगा कि ये मास्टर सिलेंडर को ज़रूर आप चेक करें। ऐसे तो बहुत सारे फ्रेंड हैं, मिलता है किट इसके मिलते हैं, बाकी किट हम लोग नहीं डालते हैं। क्यों? क्योंकि ज़्यादा वो सर्विस नहीं दे पाता है। सर्विस नहीं देने के कारण हम लोग मास्टर सिलेंडर ही चेंज कर देते हैं, जिससे हमारा सर्विस अच्छा होता है। जैसे कि बहुत सारे फ्रेंड बोलेंगे कि भाई इसमें खर्चा ज़्यादा आ गया न्यू मास्टर सिलेंडर डालने से, तो भाई खर्चा तो आ गया मगर वो आपका सर्विस तो ज़्यादा दे रहा है, ये भी तो देखना है आपको। तो चलिए मास्टर सिलेंडर के रॉड को लगा कर मैं मास्टर सिलेंडर को फिट करता हूँ, जिसको क्लच सिलेंडर भी बोला जाता है और मास्टर सिलेंडर भी बोला जाता है। हर एक भाषा में अलग-अलग इसका नाम है। तो मैं पुराने रॉड को फिटिंग कर दिया न्यू मास्टर सिलेंडर के अंदर में। अब मैं इसका यू लगा लेता हूँ, जो कि हमारा पिन के जगह पे हमारा बोल्ट दिया कंपनी ने। इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए मैंने ये लगा दिया। अब चलिए मैं यू लगा देता हूँ और यू लगाकर मैं कंप्लीट इसको कर लेता हूँ। ये है इसका स्प्रिंग और पिस्टन और दो रिंग दिया है कंपनी ने। तो भाई किट बहुत जगह पे किट भी नहीं मिलता इसका, किट नहीं मिलता तो क्या करना, मास्टर सिलेंडर तो डालना ज़रूरी है। तो हम लोग मास्टर सिलेंडर ही डालते हैं, जिसका, जिससे हमको फ़ायदा ये होता है कि सर्विस अच्छा मिलता है हमको।
तो सर्विस अच्छा मिलता है तो इसको तो ज़रूरी है करना। तो चलिए मैं इस रॉड को लगाकर, यू को लगाकर मैं कंप्लीट करता हूँ और करके दिखाता हूँ कि इसको सबसे पहले आपको कहाँ से इसका एयर निकालना चाहिए। एयर सबसे पहले कहाँ से निकालना चाहिए, कैसे निकालना चाहिए। ऐसे तो बहुत सारे फ्रेंड को मालूम होगा, पता भी होगा, फिर भी मेरा तो काम है आप लोगों को बताना, जिससे कभी आपको प्रॉब्लम ना हो, तकलीफ़ ना हो। तो मैं यही चाहता हूँ किसी फ्रेंड को तकलीफ़ ना हो, प्रॉब्लम ना हो। तो हर एक वीडियो में मैं कोशिश करता हूँ कि आप लोग को अच्छी अच्छी तरह से जानकारी दूँ, बताऊँ, समझाऊँ, जिससे कि आपको प्रॉब्लम ना हो। फिर भी किसी फ्रेंड को डाउट हो तो मुझे इंस्टाग्राम पे कॉल कर सकते हैं, जिसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ से मुझे कॉल कर सकते हैं, मैसेज भी कर सकते हैं। और फ्रेंड एक चीज़ और बता दूँ कि आप लोग सोचते होंगे कि मैं आप लोगों के कमेंट का रिप्लाई क्यों नहीं देता हूँ, या इंस्टाग्राम पे आप लोग को मैसेज का रिप्लाई क्यों नहीं देता हूँ। तो फ्रेंड मैं भी एक आप लोग ही जैसा हूँ, मैकेनिक, जैसे कि मैं आप लोग को, आप लोगों को भी काम करना पड़ता है, मुझे भी काम करना पड़ता है। तो मैं भी काम करता हूँ, इसके लिए थोड़ी मेरे पास आजकल काम ज़्यादा है, इसके लिए मैं तकलीफ़ हो रही है। तो ये मैंने बताया कि इस पर पार्ट नंबर जो दिए हैं साठ ग्यारह एक सौ पच्चीस जो पहले था, अभी मैं जो डाल रहा हूँ साठ ग्यारह दो सौ पच्चीस है। तो थोड़ा सा फ़र्क आता है रॉड का, मैंने बताया रॉड का। तो चलिए मैं इसको लगा लेता हूँ और दस नंबर रॉड को भी फटाफट से लगा कर मैं बोल्ट को भी कंप्लीट कर लेता हूँ, जो कि पिन की जगह पे हमारा बोल्ट दिया है। तो इसको लगा कर मैं एयर निकालता हूँ, एयर निकाल कर कंप्लीट पीछे दिखाऊंगा कि एयर निकल रहा है कैसे। और इस तरह से अगर उससे ब्रेक ऑयल आने लगे हमारे पीछे जो क्लच बूस्टर आते हैं, तो समझो आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो गया। जब तक फ्रेश अच्छे तरीके से नहीं आएगा तब तक आपका प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होगा। तो मैं आप लोगों को दिखाता हूँ कि कैसे आपको, सबसे पहले तो मैंने ये देख सकते हैं ब्रेक ऑयल मैंने भर दिया इसके अंदर में। ब्रेक ऑयल भरकर मैं मैं गाड़ी चालक को बोलूँगा कि भाई आपको क्लच करना यानी पैडल करना है, पुश करना है पैडल को, जिससे मैं बताऊंगा आप लोगों को, खुद दिखाऊंगा भी कैसे उसको करना है, जैसे कि एयर फटाफट निकल जाएगा, आपका तकलीफ़ नहीं होगा। तो मैं यहाँ पे ब्रेक ऑयल भरकर इसको साइड करता हूँ। उसके बाद मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे देख सकते हैं इसके जो हमारा मेन लाइन लगता है, जो कि हमारा मेन लाइन समझो तो आप जो आगे के Master Cylinder से हमारा पीछे क्लच बूस्टर में जाता है, वहाँ पे मैं लाइन, वो लाइन लगा कर नहीं, मैं सबसे पहले उंगली रखता हूँ और उसको गाड़ी चालक को बोलता हूँ कि भाई आप क्लच करो। जैसे जैसे क्लच करेंगे यहाँ से आयल फेंकना चालू हो जाएगा और यहाँ से एक धार बनकर गिरने लगेगा आयल, जिससे कि हमारा एयर कंप्लीट निकल जाएगा। यहाँ से अगर एयर निकल गया तो आपका पीछे ब्रेक ऑयल जाना चालू हो जाएगा और वहाँ से भी कंप्लीट हो जाएगा। या अगर यहाँ से निकल गया तो पीछे से निकालने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, एयर निकालने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अगर यहाँ से एयर निकल गया तो, अगर यहाँ से जब तक ब्रेक ऑयल हमारा फ्रेश नहीं आएगा तब तक आपका पीछे नहीं जाएगा। तो मैं सबसे पहले यहाँ से एयर निकालता हूँ।
तो यहाँ पे देख सकते हैं मैंने लाइन लगा दिया और हमारे ब्रेक ऑयल अच्छे तरीके से आने लगा। तो मैं ये लाइन को मैं क्या करूँगा, ये लाइन को मैं फेस कर लेता हूँ अच्छे तरीके से फेस कर कर और पीछे क्लच बूस्टर पे चलता हूँ। क्लच बूस्टर पे देखता हूँ कि मेरा ब्रेक ऑयल वहाँ से फ्रेश आ रहा है कि नहीं। अगर ये मास्टर सिलेंडर जो हमारे फ्रंट के मास्टर सिलेंडर है, यहाँ से आ, आपका अगर ब्रेक ऑयल इस तरह से गिरने लगा तो समझो आपका एयर निकालने के पीछे से ज़रूरत नहीं पड़ेगी। फिर भी मैं आप लोगों को बताना चाहता हूँ कि क्लच बूस्टर से किस तरह से ऑयल निकलना चाहिए, उससे आपको तकलीफ़ नहीं होगा। और फिर से एक बार बता दूँ आप लोगों को फ्रेंड कि कभी भी गाड़ी चालक आपके पास आते हैं और बोलते हैं कि हमारा क्लच कभी बैठ जाता है, कभी सही हो जाता है, कभी बैठ जाता है, तो ये मास्टर सिलेंडर का ही ज़्यादातर तकलीफ़ होता है। जो हमारा फ्रंट का मास्टर सिलेंडर आता है उससे ही ज़्यादा तकलीफ़ होता है। चलते हैं मैं गियर के पास में चलता हूँ, वहाँ पे आप लोगों को दिखाता हूँ। यहाँ पे देख सकते हैं कि धार बनकर एक गिर रहा है। यहाँ पे ये धार बनकर अगर गिरने लगा तो समझो आपका, जैसे कि मैंने बताया कि आगे से अगर ब्रेक ऑयल धार बनकर गिरने लगा तो पीछे से भी कंप्लीट हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं आएगा। पीछे से मतलब एयर निकालने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी आपको। तो यही है जानकारी आप लोग को जो मैं समझाना चाहता हूँ कि कभी भी गाड़ी चालक आपके पास आते हैं और बोलते हैं कि क्लच कभी बैठ जाता है, कभी सही हो जाता है, कभी तीन चार बार पैडल करते हैं तो हमारा गियर लेता है, कभी सही से नहीं लेता है, तो ये मास्टर सिलेंडर जो हमारा आगे का होता है वो वीक हो जाता है, उसका जो किट आता है वो वीक हो जाता है, उसके कारण ये क्लच कभी बैठ जाता है, कभी सही हो जाता है। तो कभी भी ऐसा प्रॉब्लम हो तो आप लोग मास्टर सिलेंडर आकर का ज़रूर चेक करना। और यहाँ पे देख सकते हैं क्लच हमारा सही काम करने लगा। मैं गियर लगाकर देखता हूँ, यहाँ पे देख सकते हैं कि पैर से दबा रहा हूँ। अब मैं गाड़ी को चालू करता हूँ, गाड़ी को चालू करके मैं गियर लगाकर देख लेता हूँ कि गियर सही हमारा कंप्लीट लग रहा है कि नहीं लग रहा है। तो यहाँ पे देख सकते हैं फ्रेंड, मैंने चाबी ऑन किया, चाबी ऑन करने के बाद गाड़ी को चालू करता हूँ। चालू कर कर मैं गियर लगाकर देख लेता हूँ कि गियर हमारा कम्प्लीटली सही ले रहा है कि नहीं ले रहा है। तो कभी भी ऐसा प्रॉब्लम आपके पास आता है तो ज़रूर ये चीज़ को आप लोग ध्यान में रखकर आपको चेक करना है। मास्टर सिलेंडर जो फ्रंट मास्टर सिलेंडर आता है हमारा, तो यहाँ पे देख सकते हैं गियर आसानी से लग रहा है, कोई दिक्कत नहीं। मैंने क्लच को दबा के रखा है, क्लच पैडल को दबा के रखा है और गियर आसानी से ले रहा है, कोई दिक्कत नहीं हो रहा है। यानी हमारा जो प्रॉब्लम था सॉल्व हो गया। अब इससे क्या होगा, गाड़ी चालक भी खुश, हम भी खुश, क्योंकि गाड़ी चालक को अगर दिक्कत होगा तो ही मैकेनिक के पास आकर बोलते हैं कि भाई हमारा ये प्रॉब्लम हो रहा है। क्लच बैठ जाता है कभी, क्लच मतलब कल कभी क्लच क्या होता है बैठ जाता है, कभी सही हो जाता है, तो वो मास्टर सिलेंडर अंदर से वीक हो जाता है उसका किट, इसके कारण ये तकलीफ़ आती है। और अक्सर आपके लोगों के पास गाड़ी चालक आकर बोलते भी होंगे कि हमारा ये प्रॉब्लम हो रहा है, कभी गियर सही से ले रहा है, कभी नहीं ले रहा है। तो वीडियो अच्छी लगी हो तो फ्रेंड लाइक कमेंट शेयर जरूर करना, आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। और फ्रेंड आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि लाइक जरूर करना आप लोग और चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye all friend.